और अब गतिविदियां विस्तार से यम्ननगर के गाम वरपोली में 9 अशी बच्चे का शव मिलने से गाम में फैली संसनी बच्चे के गुमशुदा होने की रिपोर्ट परिजिनों ने कराई थाने में दच यमननगर के थाना रादोर के गाम रपोली में 9 साल का युवराज मंगलवा से घर से अचानक लापता हो गया जिसकी गुमशुदा की रिपोर्ट परिजिनों ने रादोर थाने में दी लेकिन आच सुबह ही इस बच्चे का शव घर के पीछे बने एक जोहड पे पड़ा मिला जिसकी सूचना पडोसियों ने परिजिनों को दी युवराज की दादा ने बताया कि युवराज खेलते खेलते घर के पीछे बने जोहड की तरफ चला गया परिवार वाले दो दिन तक ढूंडते रहे परिवराज का कोई पता नहीं चला आज सुबह गाउं के ही लोगों ने जब परिवार वालों को सूचना दी तो देखा कि बच्चे के शव को कुट्तों ने नौच रखा था जिसकी सूचना परिजिनों ने पुलिस को दी सी प्रणाम सी निम्राज सेंग के नौच गाए पर 9 साल यहां खेड़ा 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 जोड़ी बाल निकल गया चपड़ा जोड़े पहलपूर की सीचना बचे देख गया एक हैसी लबदे फिरे पनदने कि निकल गया बार शोल गया यह पर सो ठिकाती हो जहीं लबदे लबदे उन आपना फेलते रहा है सारे जोडियां वेखियां कि नजर नहीं आया जो फिर शनुन सेरे आजे थेवी निगा ले फेरे उसे फ्रॉसी है नो जोडियों के लिए दोप गया थे उते जिस लग जा थे उन खुछे करते खेल रहे हैं जो जोड़ा जोड़ा जाया है जो जो पने कर से लख पताणाब जोड़ा जाया है दफ तारीक तुस्वेरे आठ बजे चला गया दर जो कुछ आया जाता है भी मन्द बुदी था इसको पदा निए था ना आशार पड़ा लिख रहा है ना कुछ तुकर को बंद रखते तिकर के जौजा खुला देखके निकल गया यह जो आज सुब है उच्छा में लेगी यह तो नोचर प्रफिट बुड़ी ले गया है इसको महुत होगी है यह का उन्हें बज्चेगी आश्ना उमर नौख आलों मरता है इस तो तर्स्या भी का रही है पहले परचादरी करें तो पहले परचादरी कर देखका लग आइस पर तरीका रही है